हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ मेरी और सबकी पसंद की recipe pani puri की, जिसे हम fuchka भी कहते हैं। पानी fuchka के साथ हम fuchka चाट भी बनाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनी है, जिस तरह हम ठेलों में खाते हैं बिल्कुल वैसा ही बनकर तैयार हुई है। तो हम सबसे पहले इमली को पानी में फूलने के लिए रखेंगे। ये मेरी डेढ़ साल पहले की स्टोर की हुई इमली है, ये थोड़ा काला दिख रहा है। अब हम इमली को साइड में रख देंगे फूलने के लिए और आलू उबलने के लिए कुकर में डालेंगे। ये मेरा घर का आलू है, थोड़ा मिट्टी लगा हुआ था तो आलू को मैंने धोकर साफ कर लिया है। अब आलू में एक गिलास पानी डालेंगे और ढक्कन लगाकर पकने के लिए गैस में रख देंगे। अब ये आलू गल गया है तो एक बाउल में निकाल कर साइड में रख देंगे। अब इस कुकर को धोकर 250 ग्राम फुला हुआ मटर कुकर में डालेंगे। दो कटा हुआ आलू इसमें डालेंगे। आलू डालने से छोला गाढ़ा होगा। गलाने के लिए पानी डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, अपने टेस्ट के मुताबिक नमक, दो चुटकी बेकिंग सोडा। सोडा डालने से छोला बहुत ही जल्दी गल जाएगा। अब ढक्कन लगाकर पकने के लिए गैस में चढ़ा देंगे। एक तरफ छोला पक रहा है, दूसरी तरफ हम fuchka के लिए आटा लगा लेंगे। तो बॉल में डालेंगे एक कप सूजी। आप मोटा पतला कोई भी सूजी ले सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे आधा कप मैदा। एक कप सूजी के लिए आधा कप मैदा ठीक है। दोनों को अच्छी तरह से चम्मच से चलाते हुए मिक्स करेंगे। फिर गर्म पानी डालकर थोड़ा टाइट आटा गूंद लेंगे। आटा हमें बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है, इसे थोड़ा टाइट ही गूंदना है। अब इसे ढककर साइड में रख देंगे। अब इधर हमारा छोला भी बहुत ही बढ़िया गल गया है, तो इसका अभी काम नहीं है, तो इसे भी हम साइड में रख देंगे। अब हम pani puri के लिए मेन मसाला तैयार करेंगे। तो पैन में डालेंगे सबसे पहले चार चम्मच धनिया, दो चम्मच जीरा, पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डालकर अच्छा से चलाते हुए भूनेंगे। फिर गैस से उतार कर ठंडा होने के बाद पीस कर पाउडर बना लेंगे। अब हरी चटनी के लिए इसी जार में एक मुट्ठी हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना, एक इंच कटा हुआ अदरक। अदरक का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और ये पांच हरी मिर्च, मिर्ची को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बनाकर एक बाउल में निकाल लेंगे।
अब बनाएंगे खट्टी मीठी चटनी। इमली भी बहुत ही बढ़िया फूल गई है तो हम इसे पहले हाथ से अच्छी तरह मसल लेंगे, फिर छलनी से सारा इमली छान लेंगे। इमली अच्छी तरह छानने के बाद आधा से ज़्यादा इमली के पानी को पैन में डालेंगे, आधा से कम बचा लेंगे, इसे बाद में यूज़ करेंगे। हम चटनी में आधा कप चीनी, आधा कप गुड़ डाल रहे हैं। आप मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं। चीनी गुड़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं या एक ही चीज़ से बना सकते हैं, चाहे चीनी या फिर गुड़ से। अब डालेंगे आधा चम्मच सादा नमक। नमक को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच काला नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। अब चलाते हुए मिक्स करेंगे और गाढ़ा होने तक पका लेंगे। अब ये चटनी पककर गाढ़ा हो गया है। ये ठंडा होगा तो और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, तो इसे हम गैस से उतार लेंगे। अब बारी है पूरियाँ बेलने और तलने की। आटा भी अच्छा से फूलकर सेट हो गया है। अब हम छोटी-छोटी लोई तोड़ लेंगे। आपको जितनी बड़ी fuchka चाहिए आप उस हिसाब से लोई तोड़ लें। अब सारा लोई तोड़ने के बाद गोल गोल गोली बना लेंगे। गोली बनाने के बाद एक चम्मच रिफाइंड तेल डालकर हाथ से अच्छा से सारा में लगा देंगे। ऐसा करने से ये सूखेगा नहीं। पूरियाँ बेल कर हम किचन स्लैब में ही रखते जाएंगे। आप चाहें तो तौलिया गीला करके उसका पानी निचोड़ कर उसके ऊपर सारी पूरियाँ रखें, उसके बाद तले, या फिर दो जन मिलकर बना रहे हैं तो एक बेले और एक तुरंत ही तले। ऐसा करने से भी पूरियाँ फुली फुली बनती हैं। अब सारी पूरियाँ बेलने के बाद अब हम इसे तलेंगे। एक एक करके पूरी तेल में डालेंगे और झांझरे से दबाएंगे। ऐसा करने से पूरियाँ तुरंत ही फूल जाती है। छः से सात पूरियाँ डालने के बाद गैस का आंच धीमी कर देंगे। धीमी आंच में तलने से पूरियाँ ना तो मुलायम होगी ना तो पचकेगी। तेज आंच में तलने से मुलायम भी हो जाएगी और पचक भी जाएगी। अब आप देख सकते हैं पूरियाँ हमारी कितनी फुली फुली और करारी बनी है। fuchka बहुत ही क्रिस्पी है। इधर थोड़ा सा पापड़ी है, पापड़ी भी क्रिस्पी है। अब fuchka के लिए आलू मसाला बनाएंगे। तो मैंने आलू छील लिया था, तो इसे कद्दूकस करेंगे। आप इसे मैश भी कर सकते हैं। आलू में अब डालेंगे दो चम्मच छोला, बारीक कटा प्याज डालेंगे। थोड़ा सा प्याज बचाएँगे, बाद में यूज़ करेंगे। अब इसमें एक बारीक कटी हरी मिर्च, एक चम्मच हरी चटनी, दो चम्मच धनिया जीरे का पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सादा नमक। नमक को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब अच्छा से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब इमली पानी, फिर से मिक्स करेंगे। अब ये phuchka का आलू तैयार है। अब बनाएँगे पानी। हाफ लीटर पानी में डालेंगे इमली का पानी, दो चम्मच हरी चटनी, दो चम्मच धनिया जीरे वाला पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, स्वाद अनुसार सादा नमक। हरा धनिया हो तो आप बारीक काट कर डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है। अब ये पानी भी बन गया है। अब phuchka खाने के लिए तैयार है। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनी है। अब हम phuchka चाट बनाएँगे। phuchka चाट के लिए phuchka में आलू डालकर प्लेट में रखेंगे, फिर छोला डालेंगे। मुझे तीखा पसंद है तो मैं मिर्ची डाल रही हूँ, आप मिर्ची को स्किप भी कर सकते हैं।
बारीक कटा प्याज डालेंगे, दही डालेंगे, हरी चटनी डालेंगे, इमली की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे, काला नमक डालेंगे।
अब धनिए जीरे वाला मसाला पाउडर डालेंगे, ऊपर से थोड़ा थोड़ा भुजिया डालेंगे। आप चाहे तो phuchka वाला खट्टा पानी भी डालकर खा सकते हैं, मगर मैं इसी तरह से खाने जा रही हूँ। ये बिल्कुल बाज़ार के जैसा बहुत ही टेस्टी बनी है, ट्राई कीजिएगा। recipe अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.